तो इस वीडियो में मैं सेयर करने जा रही हूं बहुत ही टेस्टी मेथी के पराटे with secret ingredients तो चलिए बनाते मेथी के पराटे उससे पहले अभी तक आपने मरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का और अब मैं ले रही हूं टू बड़े बोल आटा यानि वीड लोर अब मैं इसमें डाल ले हूं वन फोर्थ बोल बेसन अब मैं इसमें डाल ले ओं अद्रक लैसेन और फ्रैस हरी और लाल मिर्ज का पेस्ट यह एक बड़ा चमच के करीब है अब मैं इसमें डाल ले हूँ हाफ टीस पी हल्दी पाउडर एक चोटा चमच हल्दी पाउडर का स्वाद अनुसार नमक अब मैं इसमें दो बड़े चमच रिफाइंट ओयल डालूँगी इससे जो मेथी के पराठे होंगे बहुती टेस्टी और बहुती खस्तेदार बनेंगे तो यहां पर मैंने यह दो बड़े चमच ओयल डाल दिया और इसे अच्छी तरीके से हाथों से पहले मिक्स कर लेंगे तो यह अच्छी तरीके से मिक्स हो गया अब मैं इसमें चॉप मेथी डालूँगी और फिर मैं इसे अची तरीके से पहले mix कर लूँगी और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हम डो त्यार करेंगे तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसका डो त्यार कर लेंगे टाइट सा डो त्यार करेंगे क्योंकि हमने इसमें सॉल्ट डाला हुआ है तो उससे भी डो क्या होता है कभी-कभी जादा अगर पानी डाल देंगे तो गीला हो जाएगा इसका इंग्रीडियंट है वहां बेशन और ऑईल तो आप जरू डाले उससे पराठे बहुत ही टेस्टी लगते हैं तो डो हो गया तो चले बनाते हैं आप इससे पराठे तो यहाब मैं हाफ डो ले रही हूं और जिस पीस सेप का आपको पराठा बनाना हो छोटा बड़ा उस तो बस एक medium thickness के पराठे बनाने हैं और जब आपन पराठो को सेकेंगे मतलब टोस्ट करेंगे या semi-fry करेंगे तो हम इसे low to medium flame में करेंगे तो इस तरीक से करके मैंने सारे पराठे डोल आउट कर लिये हैं मैंने तबा चड़ा दिया था फ्लेम अन कर ली है और पराठा डाल दिया है मैंने तो इसको मैंने फ्लिप कर लिया तो जब तक हम घी नहीं लगाएंगे जब तक हम दोनों साइट से इसे फ्लिप ना कर दें और ये डॉट ना जाएं और आप घी बटर किसी से भी पराठो को कुप कर सकते हो तो इस तरीके से प्रेस करते हुए हम पराठो को सेकेंगे तो ये पराठा बन करके त्यार है इसी तरीके से मैं दूसरा भी बना करके त्यार कर लूँगी तो बस पराठे बन करके हो गएं त्यार तो आप भी बिल्कुल इस तरीके से बनाईए बहुत ही टेस्टी बनेंगे और अगर आपको हमारी recipes अच्छी लगते हैं तो हमारी चैनल को कर लिजिए like, subscribe, share और comment और bell icon प्रेस करना ना भूलें तक आने वारी recipe का notification आप तक पहुंच सकते हैं